नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ONLINE Adda For Study channel पे। फिर से दोस्तों आप सभी के बीच हाजिर लेटेस्ट अपडेट के साथ में। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे TGT-PGT 2020 के विज्ञापन के बारे में। अधिकारियों की तरफ से जानकारी दी गई है, कब जारी किया जाएगा, क्या कोई बदलाव भी होने वाला है। वहीं दूसरी तरफ बात करें ललित सर की तरफ से भी जानकारी देखने के लिए मिल रही है कि मामला लिस्टेड हो गया, मैं आपको दिखाऊंगा भी। साथ ही कम गुणांक छात्रों को लेकर साथ ही अभ्यर्थी ने प्रदर्शन भी किया है। और एक सबसे बड़ा सवाल है 22,000 सीटों को लेकर बहुत सारे अभ्यर्थी पूछते हैं, तो सारी अपडेट को हम कवर करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
अगर आप टीईटी की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी लेकर आया है TET T20 daily test series top educators के द्वारा, जिसमें सीडीपी, इंग्लिश, हिंदी और अदर सब्जेक्ट के जो टेस्ट हैं वो आपको देखने के लिए मिलेंगे। टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। साथ ही करंट अफेयर का एनालिसिस भी आप सभी को मिलेगा टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। 1 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक आप इसे अटेम्प्ट कर सकते हैं शाम 6 बजे से। ज़्यादा जानकारी की लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, आज ही एनरोल करें, वो भी बिल्कुल free.
India largest learning platform Unacademy आपके लिए लेकर आया है।
अगर आप टीईटी की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी लेकर आया rapid revision series on CET paper 1 के लिए 4 दिसंबर से 8 दिसंबर तक, जिसमें आपको मिलेंगी फ्री क्लासेस ईवीएस के लिए, संस्कृत, हिंदी, मैथमेटिक्स, इंग्लिश, साथ में सीडीपी के लिए। सबकी टाइमिंग आप सभी के सामने दी गई है। इन सभी क्लासेस को आप एक्सेस कर सकते हैं अनअकैडमी पर, वो भी बिल्कुल फ्री। आज ही एनरोल करें, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है।
अगर आप टीईटी की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी लेकर आया mega quiz series for MP TET, जिसमें आपको मिलेंगी फ्री लाइव क्लासेस अनअकैडमी पर 8 दिसंबर से 10 दिसंबर तक। लाइव क्लासेस का शेड्यूल आपके सामने दिया गया है, 9 बजे, 11 बजे, 12 बजे से। इन सभी लाइव क्लासेस को आप अटेम्प्ट कर सकते हैं अनअकैडमी पर, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। आज ही एनरोल करें, वो भी बिल्कुल फ्री।
अनअकैडमी पर प्लस सब्सक्रिप्शन लेकर आप अनलॉक कर सकते हैं बहुत सारे फीचर्स को, घर से बैठकर लाइव पढ़ सकते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस कर सकते हैं सभी कोर्सेज पर, प्रैक्टिस टेस्ट अटेम्प्ट करने का मौका मिलेगा। साथ ही जो बैच कोर्सेज होंगे उनको भी एक्सेस कर सकते हैं, मेंटरशिप एंड गाइडेंस भी मिलेगी, साथ ही एग्जॉस्टिव कवरेज होगी सभी सिलेबस पर, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन भी होगा, साथ ही लाइव टेस्ट आप सभी अटेम्प्ट कर सकते हैं, स्टडी मटेरियल भी मिलेगा पीडीएफ फॉर्मेट में। आज ही एनरोल करें, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। टीईटी के लिए आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं 1 मंथ, 3 मंथ, 6 मंथ और 12 मंथ की, ONLINE ADDA के रेफरल कोड के साथ आपको मिलेगा 10% का डिस्काउंट। सभी कोर्सेज के लिए एक ही सब्सक्रिप्शन काफी है, आज ही सब्सक्रिप्शन लें, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में।
तो जैसा कि आप सभी को पता है कि काफ़ी लंबे समय के बाद में एक भर्ती यहाँ पे देखने के लिए मिली जो कि TGT-PGT की थी, जिसके अंदर लगभग 15,000 पदों की संख्या थी। हालांकि पिछले साल से 40,000 पदों का मामला देखने के लिए मिल रहा था, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। अब ऐसे में विज्ञापन निकलने के बाद ही भर्ती प्रक्रिया यहाँ पर रद्द कर दी गई। अब उसके बाद से बहुत सारे अभ्यर्थी परेशान भी हैं, तो उसी चीज़ को लेकर बताने वाला हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले जितने भी अभ्यर्थी इस वीडियो को देखें, वीडियो को लाइक कर दें, साथ में शेयर कर दिया करें, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि TGT-PGT के अंदर एक मामला देखने के लिए मिला तदस्थ शिक्षकों का, जिसकी वजह से पूरा विज्ञापन निरस्त हो गया। अब ऐसे में अगला विज्ञापन कब जारी किया जाएगा, लगातार अभ्यर्थियों के माध्यम से जानकारी लेने का जो प्रयास है वो किया जा रहा है। ऐसे में बहुत सारे अभ्यर्थी TGT-PGT की पुरानी भर्तियों को लेकर ही मुलाकात करने पहुंचे थे, जहां पर संस्कृत के इंटरव्यू के वगैरह मामले देखने के लिए मिल रहे थे। उसी क्रम में आज और भी अभ्यर्थी पहुंचे, जहां पर जानकारी लेने का जो प्रयास है वो किया गया कि अब जो नया विज्ञापन है वो कब आएगा और उसके अंदर क्या बदलाव रह सकता है। साथ ही जीव विज्ञान के बारे में भी जानकारी लेने का प्रयास किया गया, तो उनका कहना था कि जीव विज्ञान इसके अंदर शामिल किया जाएगा। दूसरा सबसे बड़ा बदलाव के बारे में उम्मीद देखने के लिए मिल रही थी पदों की संख्या के बारे में। हालांकि अभी तक स्पष्टीकरण ये नहीं दिया गया कि जो तदस्थ शिक्षकों के चालीस हज़ार मतलब चौंतीस हज़ार पद हैं वैसे तो, है ना, कि क्या चालीस हज़ार भी वैकेंसी आ सकती है। अभी तक चयन बोर्ड के अधिकारियों के माध्यम से ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है। लेकिन ऐसे में अगर भारांक बढ़ाया जाता है तो जैसे कि पचास अंक का मामला देखने के लिए मिला था, अभ्यर्थियों ने मांग रखी थी कि जो तदस्थ शिक्षकों के पद हैं वो भी इसके अंदर जोड़ दिए जाएँ। तो ऐसे में उम्मीदें ये हैं कि भारांक पैंतीस ही यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, ऐसी जानकारी दी गई है। साथ ही विज्ञापन के बारे में उनकी तरफ से कहा गया है अगर सब कुछ ठीक रहता है तो उनकी तरफ से कहा गया कि थर्सडे और फ्राइडे को आपका जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया जाएगा, ऐसी जानकारी अधिकारियों के माध्यम से निकली है। लेकिन अभी तक उनकी तरफ से कोई एक तारीख यहाँ पे डिसाइड नहीं की गई। तो ऐसे में उम्मीद करते हैं कि थर्सडे और फ्राइडे को आपका जो विज्ञापन है वो देखने के लिए मिल जाए अगले हफ्ते की। अगले हफ्ते की जो बात है वो यहाँ पे की जा रही है। तो ऐसे में सत्रह और अठारह तारीख को काफ़ी महत्वपूर्ण दिन रहेगा।
बाकी
कोई और विवाद या फिर टेक्निकल समस्या नहीं आती है तो इन्हीं दो दिनों के अंदर आपके सामने जो विज्ञापन है वो देखने के लिए मिल जाएगा, ऐसी जानकारी यहाँ पर दी गई है। हालांकि इससे पहले भी अधिकारियों के साथ में जो मुलाकात हुई थी उनका कहना था कि पंद्रह तारीख के बाद में कभी भी आपके सामने जो विज्ञापन है वो देखने के लिए मिल जाएगा। तो इंतजार किया जा रहा है अगले हफ्ते का, जो भी जानकारी निकलेगी आप सभी के सामने रख दी जाएगी। ऐसे में ये बात हो जाती है TGT-PGT विज्ञापन के बारे में। बदलाव को लेकर यहाँ पे बाधांक के बारे में जैसा था वैसा ही देखने के लिए मिलेगा। जीव विज्ञान को शामिल किया जा सकता है, पदों की संख्या बढ़ेगी क्योंकि जीव विज्ञान के अधियाचन लिए जा रहे हैं। ये आपको कुछ बदलाव यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे, बाकी और कोई बदलाव होने की संभावना अभी नहीं है। वहीं दूसरी तरफ बात करें उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर, जैसा कि आप सभी को पता है कि लगातार कई मामले लगे हुए हैं। ऐसे में छत्तीस पाँच सौ नब्बे छात्रों को नियुक्ति पत्र मिल चुके हैं, आज उन्होंने ज्वाइन भी कर लिया होगा। लेकिन कहीं ना कहीं तमाम मामलों के बीच में लगातार आपको सुनवाइयाँ भी देखने के लिए मिल रही हैं। और ऐसे में आपने लाइक कर दिया है कि नहीं कर दिया, लाइक अवश्य करके जाया करें। तो जैसा कि आप सभी को मैंने बताया कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो मामला है वो लग चुका है, आपको पता होगा। पिछली सुनवाई जब यहाँ देखने के लिए मिल रही थी तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, मतलब कि ललित सर की तरफ से अगली जो तारीख है वो आठ तारीख लगा दी गई थी। तो उसी के क्रम में यहाँ पे जो कॉज लिस्ट है वो जारी हो चुकी है। ललित सर की बेंच के अंदर बीसवें नंबर पर जो मामला है वो लगा हुआ है। अगर ऐसे देखा जाए कि सुनवाई होगी तो लगभग बारह बजे तक आपको देखने के लिए मिल सकती है, या फिर पिछली बार की तरह स्टार्टिंग में सब कुछ आपको बता दिया जाए, जो भी जानकारी होगी आप सभी के सामने रख दी जाएगी। मतलब ये है कि साढ़े दस बजे से बेंच बैठेगी, उसके बाद में कभी भी आपकी सुनवाई देखने के लिए मिल सकती है, क्योंकि मामला बीसवें नंबर पर है।
लेकिन कई बार पहले सुन लिया जाता है। तो एमआरसी से संबंधित ये मामला है, आप सभी को पता है कि चयन सूची को लेकर विवाद बना हुआ है, कभी हाई कोर्ट के अंदर कभी सुप्रीम कोर्ट के अंदर। तो ऐसे में कल फिर से यहाँ पे सुनवाई आपको देखने के लिए मिलेगी सुप्रीम कोर्ट के अंदर। फिर याद कराना चाहूँगा कि अभी तक यहाँ पे ना सिंगल बेंच की तरफ से ना डबल बेंच की तरफ से कोई ऑर्डर आया है, सीधे अभ्यर्थी सुप्रीम कोर्ट गए हैं। तो क्या इस याचिका पर सुनवाई होगी, ये भी एक बड़ा सवाल है। ऐसे में ये बात हो जाती है एमआरसी को लेकर। वहीं दूसरी तरफ बात करें अभ्यर्थियों की तरफ से शिक्षा निदेशालय पर प्रदर्शन किया गया, उसके बाद हम बात करेंगे थर्ड काउंसलिंग को लेकर, क्योंकि दोनों चीज़ें लगभग एक जैसी हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ऐसे में यहाँ पे एक धरना प्रदर्शन देखने के लिए मिला है, जिसके बारे में मैंने आपको पहले से जानकारी दी थी कि सात, आठ और नौ को एक धरना प्रदर्शन होने वाला है, जो कि ग्यारह सौ तैंतीस सीटों को लेकर है। हालांकि थर्ड काउंसलिंग में जुड़वाने के लिए है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं थर्ड काउंसलिंग की मांग भी यहाँ पे हो जाती है, है ना। तो साथ ही जो ग्यारह सौ तैंतीस सीटें हैं वो यहाँ पे एससी के अंदर जोड़ दी जाए तो अभ्यर्थी को राहत मिल सकती है। उसी को लेकर आज एक धरना प्रदर्शन यहाँ पे देखने के लिए मिला है। ऐसे में बताना चाहूँगा कि यहाँ पे सचिव और साथ में उप सचिव मीटिंग में थे लखनऊ के अंदर। अभ्यर्थी यहाँ पे जो धरना प्रदर्शन करें वो प्रयागराज में है। हालांकि अभी तक कोई भी आधिकारिक आश्वासन नहीं मिला है, लेकिन हाईकोर्ट की तरफ से यहाँ पे कहा गया था कि अभ्यर्थियों की मांगों को मान लिया जाए, लेकिन ऐसे में सरकार की तरफ से इस प्रत्यावेदन को लेकर कोई फैसला नहीं लिया गया। उसी को लेकर अभ्यर्थियों ने यहाँ पर धरना प्रदर्शन भी किया, जो कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं।
सीटें ग्यारह सौ तैंतीस सीटें हमारा संवैधानिक अधिकार, हमारा संवैधानिक अधिकार। We want justice, we want justice, we want justice, we want justice. Bharat माता की, भारत माता की, भारत माता की।
तो ऐसे में जो भी अभ्यर्थी यहाँ पे शामिल होना चाहते हैं शामिल हो सकते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है सात आठ नौ को लगातार धरना प्रदर्शन जारी है और कहीं ना कहीं इसके थर्ड काउंसलिंग को लेकर भी मजबूती बनेगी, क्योंकि ग्यारह सौ तैंतीस सीटों के लिए प्रदर्शन तो है ही है, इसके अंदर थर्ड काउंसलिंग में जुड़वा कर प्रदर्शन करने की जो मांगें की जा रही है तो इससे और भी बेनिफिट अभ्यर्थियों को मिलेगा। उसी को लेकर लगातार जो प्रदर्शन है वो अभ्यर्थियों की तरफ से किया जा रहा है, ऐसे में जोड़ी जानी चाहिए, इसके बारे में मैंने आपको कई बार बताया भी है। तो ये बात हो जाती है प्रदर्शन के बारे में। वहीं दूसरी तरफ हम बात करें, बहुत सारे अभ्यर्थी थर्ड काउंसलिंग का इंतजार कर रहे हैं। लगातार अभ्यर्थी के मन में तमाम सवाल हैं कि कब तक यहाँ पे जो काउंसलिंग है वो देखने के लिए मिलेगी। ऐसे में अभ्यर्थियों से लगातार जो प्रयास है वो किया जा रहा है। मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अधिकारियों के सूत्रों से जानने का जो प्रयास है वो किया गया कि यहाँ पे अभ्यर्थी काफ़ी लंबे समय से थर्ड काउंसलिंग का जो इंतजार है वो कर रहे हैं। तो उनकी तरफ से भी कहा गया कि शासन स्तर पर भी एक दो चीज़ें देखने के लिए मिल रही हैं, जिससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि थर्ड काउंसलिंग आपको जल्द देखने के लिए मिल जाएगी। जैसा कि मैंने भी आप सभी को कई बार बताया है कि बारह तारीख के बाद में, जैसा कि आप सभी को पता है, संशोधन वाले अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दे दिए जाएंगे।
एक बार उनको यहाँ से नियुक्ति पत्र मिल जाते हैं तो थर्ड काउंसलिंग का जो रास्ता है वो पूरे तरीके से साफ हो जाएगा और उसी के बाद जो सीटों की संख्या है वो स्पष्ट होगी। बहुत सारे अभ्यर्थी सीटों की संख्या को लेकर परेशान हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अभी तक शासन प्रशासन की तरफ से कोई भी जानकारी सीटों को लेकर नहीं दी गई है। तो ऐसे में मैंने भी आप सभी को पहले बताया था कि चार से पाँच हज़ार सीटें रह सकती हैं और संख्या इससे ज़्यादा ही जाएगी, ऐसी भी संभावना यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। तो ऐसे में जानकारी निकल कर के आई है कि थर्ड काउंसलिंग जल्द आपको देखने के लिए मिल सकती है। लगातार जो आवाज़ है वो online Adda for study channel के माध्यम से उठाई भी जा रही है, तो इस चीज़ को लेकर आपको परेशान नहीं होना चाहिए। तो ऐसे में ये बात होती है थर्ड काउंसलिंग के बारे में। वहीं दूसरी तरफ बहुत सारे अभ्यर्थी कमेंट बॉक्स के अंदर आजकल मैं देख रहा हूँ बाईस हज़ार सीटों को लेकर जो मांग है वो रखते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में अभ्यर्थियों के माध्यम से पूछा भी जा रहा है कि सर हो सकती है कि नहीं, और बहुत सारे अभ्यर्थियों का ऐसा भी कहना है कि सर आप बाईस हज़ार सीटों के लिए मुहिम चलाइए। तो पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि शिक्षा मंत्री जी की तरफ से यहाँ पहले ही जानकारी दी गई थी कि जो विज्ञापन निकाला गया था उनहत्तर हज़ार पदों के लिए था। हालांकि घट बढ़ सकती है, उसके अंदर लिखा हुआ होता है, लेकिन सरकार जब पहले ही नहीं जोड़ करके राजी थी तो ऐसे में फ़िलहाल भी जोड़ करके राजी नहीं होगी। हालांकि इसके बारे में मैंने कई बार आप सभी को बताया भी है, अभ्यर्थियों को कहने की बुरा लगता है, लेकिन मैं सत्य आप सभी को बता रहा हूँ। इससे पहले जैसा कि आप सभी को बताया कि मामला सुप्रीम कोर्ट में गया था, बाईस हज़ार सीटों को लेकर याचिका डाली गई थी, जिसमें आनंद कुमार का ऑर्डर लगाया गया था, जिसमें सरकार को डायरेक्शन दी गई थी कि दो भर्तियों के माध्यम से इन पदों को भरते हैं। लेकिन ऐसे में आप सभी को बताएं उस याचिका का निस्तारण कट ऑफ मुद्दे के साथ में कर दिया गया था, लेकिन ऐसे में उस याचिका पर कोई फैसला अभी तक देखने के लिए नहीं मिला है। तो ऐसे में अभ्यर्थियों की तरफ से ये भी कहा जा रहा था कि बाईस हज़ार सीटों को लेकर अलग से सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका डाली, लेकिन अभी तक जो जानकारी है उसके आधार पर कोई भी बाईस हज़ार सीटों को लेकर याचिका नहीं डली है। अगर बाईस हज़ार सीटें जुड़ती हैं तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के माध्यम से जुड़ सकती हैं, लेकिन सरकार बिल्कुल भी नहीं चाहेगी कि बाईस हज़ार सीटों को जोड़े। तो ऐसे में जो भी अभ्यर्थी बाईस हज़ार सीटों को लेकर बार बार पूछते हैं क्या फैसला हो सकता है क्या नहीं है, तो उन सभी को बताना चाहूँगा कि सुप्रीम कोर्ट में अगर मामला जाता है, सुनवाई होने के बाद पता चलेगा। मैं ये बिल्कुल नहीं कहना चाहता कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सब कुछ हो जाएगा, क्योंकि जब तक सुनवाई नहीं हो जाती तब तक किसी मुद्दे पर पहुंच पाना थोड़ा सा मुश्किल रहता है। तो ऐसे में जो भी अभ्यर्थी बाईस हज़ार सीटों को लेकर परेशान है, फिलहाल जुड़ने की संभावना काफ़ी ज़्यादा कम है। सरकार तो बिल्कुल नहीं चाहेगी, लेकिन ऐसे में मामला सुप्रीम कोर्ट जाएगा तो उस टाइम जो भी कंडीशन होगी उसके आधार पर आप सभी को जानकारी दे दी जाएगी। ऐसे में ये थी दोस्तों अभी अभी की लेटेस्ट अपडेट। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.